Hello viewers, welcome to Madhulika classes. तो आज हम स्टार्ट करेंगे class 8 का थर्ड चैप्टर साइंस में, जो है synthetic fibres and plastics. तो बच्चों, हमने सिक्स्थ क्लास में और सेवेंथ क्लास में नेचुरल फाइबर्स के बारे में पढ़ा था, है कि नहीं? ठीक है, तो नेचुरल फाइबर्स कौन-कौन से होते हैं? कॉटन, जूट, वूल, सिल्क, है ना, ये सब पढ़े थे हमने। अब देखिए, नेचुरल फाइबर्स भी दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है प्लांट से जो हमें मिलता है, ऑब्टेन करते हैं हम, और दूसरा होता है एनिमल से जो ऑब्टेन करते हैं। तो हमने जो प्लांट से ऑब्टेन करे वाले फाइबर्स पढ़े थे क्लास सिक्स में, वो थे कौन से? कॉटन एंड जूट, है ना। ओके, और जो एनिमल से ऑब्टेन होता है वो पढ़ा हमने क्लास सेवेंथ में, वो थे सिल्क एंड वूल। ओके, तो आज हम पढ़ेंगे synthetic fibres के बारे में। ठीक है ना, जो ना तो एनिमल से ऑब्टेन होता है ना ही प्लांट से ऑब्टेन होता है, इसको ह्यूमन बीइंग खुद बनाते हैं with the help of chemicals. ठीक है, कुछ रॉ मटेरियल्स यूज़ करके जो फाइबर बना रहे हैं उसको synthetic फाइबर बोलते हैं। यहाँ देखिए इसका डेफिनेशन दिया हुआ है, synthetic fibres are made by human beings, that is why they are called synthetic और man-made fibres. अब नेक्स्ट देखते हैं व्हाट आर synthetic fibres. तो synthetic fibres का एक पैटर्न होता है, जैसे आपने इस तरह का नेकलेस देखा होगा, ये जो बीड्स हैं, ठीक है, वो आप समझ लीजिए स्मॉल यूनिट है। ये स्मॉल स्मॉल यूनिट एक साथ मिल के कंबाइंड हो के जॉइन हो के with the help of a thread एक पूरा नेकलेस फॉर्म कर देती हैं। ठीक है, इसी तरह से ये एक पेपर क्लिप का जो चेन बना हुआ है, एक एक you know single single paper clips को आप जोड़ देते हैं तो वो एक चेन बन जाता है। ठीक इसी तरह से जो हमारा synthetic फाइबर होता है वो भी स्मॉल स्मॉल यूनिट्स एक साथ जॉइन होते हैं और एक बड़ी सी यूनिट बना देते हैं, उसको बोलते हैं पॉलीमर। क्या बोलते हैं? पॉलीमर। ठीक है, synthetic, यहाँ देखिए लिखा हुआ है, a synthetic fibre is also a chain of small units join together, each small unit is actually a chemical substance. ठीक है, अब क्योंकि synthetic है तो केमिकल सब्सटेंस ही होगा। Many such small units combine to form a larger unit called polymer. तो ये जो पॉलीमर वर्ड है ये ग्रीक वर्ड है, इसमें इसको आप इस तरह से कर सकते हैं पॉली प्लस मर। तो पॉली का मतलब होता है मैनी, मर का मतलब होता है यूनिट्स या पार्ट्स। ठीक है, तो इससे हो गया पॉलीमर। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है जो नेचर में भी पॉलीमर प्रेजेंट होता है, कौन सा है? कॉटन, ठीक है। तो कॉटन जो है वो नेचुरल पॉलीमर होता है, इसके पॉलीमर को बोलते हैं सेलुलोज। और जो सेलुलोज की अंदर जो स्मॉल स्मॉल यूनिट्स हैं वो किसकी बनी होती हैं? वो है ग्लूकोज की, ठीक है। तो cellulose is a polymer of glucose units, ठीक है। Next, types of synthetic fibres. अब synthetic fibres के अलग-अलग जो टाइप्स हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले है rayon. तो rayon जो होता है उसके बारे में पढ़ते हैं। हमने क्लास सेवेंथ में पढ़ा था कि जो सिल्क है वो चाइना में सबसे पहले डिस्कवर हुआ था और चाइना के लोगों ने काफ़ी टाइम तक इसको सीक्रेट रखा था कि किस तरह से सिल्क प्रोड्यूस हो रहा है या किस तरह से वो बना रहे हैं। उन्होंने कभी कुछ बताया नहीं बहुत टाइम तक, ठीक है। अब लोग वेट थोड़ी ना करेंगे कि चाइना अपना सीक्रेट रिवील करे, तो उन्होंने क्या किया, आर्टिफिशियली सिल्क को बनाने लग गए। अब जब वो आर्टिफिशियली सिल्क को बना रहे थे तो in towards the end of nineteenth century कुछ साइंटिस्ट सक्सेसफुल हो गए एक फाइबर ऑब्टेन करने में, जिसमें उन्होंने जो वुड पल्प था उसको किसी केमिकल के साथ ट्रीट किया तो एक बड़ा ही अच्छा सा फाइबर मिल गया जो कि सिल्क की तरह लग रहा था। एकदम सिल्क नहीं था बट सिल्क जैसा था, ठीक है। तो वो जो सिल्क जैसा फाइबर था उसको उन्होंने नाम दिया rayon का, या फिर उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल सिल्क। वैसे तो जो rayon है वो एक नेचुरल सोर्स से ही मिला, वुड पल्प तो हमें नेचर से ही मिल रहा है, बट उस सिर्फ वुड पल्प से ही नहीं हो गया ना, उसमें एक केमिकल भी यूज़ हुआ। उस वुड पल्प को किसी केमिकल के साथ ट्रीट किया, उसके बाद ये हमें फाइबर मिला। इसीलिए because एक केमिकल यूज़ हुआ है इसीलिए इसको synthetic फाइबर कहते हैं। ओके, अब देखिए जो synthetic फाइबर rayon है उसके क्या-क्या यूजेस हैं। तो जो rayon है वो एक तो चीपर है देन सिल्क, ओके, और इसको ना हम अलग-अलग जो सिल्क के फाइबर्स हैं, जैसे सिल्क को वीव कर लेते हैं अलग-अलग फैब्रिक में, उसी तरह से rayon को भी वीव कर सकते हैं। और सिल्क की तरह ही इसको बहुत सारे कलर्स में डाई भी कर सकते हैं। जो rayon है उसको जब हम कॉटन के साथ मिक्स करते हैं तो उससे हम बेडशीट्स बना लेते हैं, और इसी rayon को अगर हम वूल के साथ मिक्स करते हैं तो उससे फिर हमें कारपेट्स मिलती हैं।
इस तरह के कारपेट आपने देखी होगी, आपके घरों में होगी। तो इसमें क्या है, इसमें rayon है और वूल है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं nylon के बारे में। तो जो nylon है वो पहला ऐसा man-made फाइबर है जो टोटली केमिकल्स से ही मिला है, ठीक है। उसमें कोई भी नेचुरल रॉ मटेरियल यूज़ नहीं हुआ है। तो इन 1931 साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, उन्होंने एक सिल्क, एक फाइबर बनाया जो कि उन्होंने बनाया from coal, water and air. It was the first fully synthetic fibre. Fully synthetic fibre कौन सा था पहला? nylon. इसको आपको याद रखना है। अब देखिए जो nylon के फाइबर्स होते हैं, they are very strong, they are elastic and they are very light weighted, ठीक है। बहुत लश्रस भी होते हैं and they are easy to wash और बहुत ही आसानी से सूख भी जाते हैं। तो जो कुछ कपड़े हम nylon के यूज़ करते हैं उसमें कौन-कौन से आइटम्स हैं, जैसे सॉक्स है, रोप्स है, टेंट है, टूथब्रश है, कार सीट है, कार बेल्ट्स है, देन, uh, स्लीपिंग बैग्स हैं, कर्टन्स हैं, ये सब किसके होते हैं? nylon के होते हैं। ऑलराइट, अब देखिए जो nylon है वो इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि उससे पैराशूट्स एंड जो रोप्स होती हैं ना, ये रॉक क्लाइंबिंग के लिए यूज़ होते हैं, वो भी बनाए जाते हैं। तो आप कह सकते हैं, ऐसा बोला गया है कि जो nylon का थ्रेड है it is actually stronger than the steel wire. Steel wire से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है हमारा nylon का फाइबर। अब देखिए हम ये देखेंगे कौन सा वा-, कौन सा थ्रेड ज़्यादा, कौन सा फाइबर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो उसके लिए एक एक्टिविटी दी हुई है आपके में 3.1। इसमें आपको क्या करना है, इस तरह का सेटअप लेना है, एक आयरन स्टैंड लेना है विद अ क्लैंप एंड उसमें आपको पहले एक कॉटन का थ्रेड आप बांधिए। ये जो थ्रेड है वो आपको अलग-अलग फाइबर्स के लेने हैं, एक जैसी थिकनेस, एक जैसा लेंथ, ठीक है। और उसके बाद फिर एक जैसे यहाँ पे पैन है उस तरह से इसको, अ, यू नो बांध के फ्रीली हैंग करना है। और इस पैन में हम वेट्स रखेंगे। वो वेट्स हम तब तक रखेंगे जब तक कि ये थ्रेड ब्रेक नहीं हो जाता। And then will record the weight in this table. जब total weight required to break the thread, ठीक है, तो कॉटन का करेंगे, वूल का करेंगे, सिल्क का, nylon का। Then will get to know कि कौन सा फाइबर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो इसमें आपको प्रिकॉशन क्या लेना है कि जितने जो भी आप थ्रेड्स लेंगे सारे thread same length same thickness की होनी चाहिए। This you have to keep in mind. अगर एक मोटा थ्रेड लेंगे दूसरा पतला सा थ्रेड लेंगे तो ऑब्वियसली जो मोटा वाला थ्रेड है वो ज़्यादा वेट बेयर कर लेगा, जल्दी ब्रेक नहीं होगा, और पतला वाला थोड़ा बहुत भी, अ, वेट लेगा उसका फिर ब्रेक हो जाएगा। ऑलराइट, तो इस तरह से आपको करना है।
अब नेक्स्ट देखते हैं पॉलिस्टर एंड acrylic के बारे में। तो पॉलिस्टर भी एक synthetic फाइबर है। ये जो है जल्दी से ना रिंकल नहीं होता है, इसमें जैसे सिकुड़न नहीं होती है, ठीक है। तो ये क्रिस्प रहता है and it is easy to wash. बहुत सारे ड्रेस मटेरियल्स को बनाने में यूज़ होता है। लोग पॉलिस्टर की शर्ट्स पहनते हैं, बहुत सारी ड्रेसेस पहनते हैं। जो टेरिलीन है, टेरिलीन इसमें बहुत ही पॉपुलर पॉलिस्टर होता है। इसको बहुत ही फाइन फाइन से फाइबर्स में हम ड्रॉ करके ना वीव कर सकते हैं यार्न में। तो अब आपने सुना होगा पेट बॉटल्स के बारे में, है ना। तो अब हम पढ़ेंगे पेट के बारे में। तो पेट क्या है? पॉलीइथाइलिन टेरेफ्थलेट, ठीक है। पॉलीइथाइलिन टेरेफ्थलेट जो होता है बहुत ही कॉमन सा पॉलिस्टर होता है। It is used for making bottles. ये जो पानी वाले बॉटल्स होते हैं वो पेट के बने होते हैं। कुछ यूटेंसिल्स, फिल्म वायर्स, ये सब किससे बने होते हैं? पेट से। It's a polyester, ठीक है। नाउ अब आप अपने आसपास अगर देखेंगे आपको पॉलिस्टर का बहुत सारा सामान मिल जाएगा। बहुत सारे कपड़े भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें भी, बॉटल्स, जार्स, जो स्टोरेज कंटेनर्स होती हैं वो भी बहुत सारे पेट की बनी होती हैं। अब देखिए पॉलिस्टर क्या है? पॉली प्लस ईस्टर। तो जो क्या है ये ईस्टर के बहुत सारे रिपीटिंग यूनिट्स हैं पॉलिस्टर में, ओके। तो ईस्टर क्या होता है? ये केमिकल होता है जो कि फ्रूटी स्मेल देता है। जो फ्रूट्स होती है हमारी, ठीक है, उसमें जो स्मेल आती है वो आती क्यों है? Because of the ester, okay. जो फैब्रिक है उसको हम कई सारे नाम से बेचते हैं, जैसे पॉलीकॉट। तो पॉलीकॉट में पता है क्या है? Polyester plus cotton, polywool, polyester plus wool, alright. इस तरह से बना होता है। इस तरह से मिक्स करके हम फैब्रिक्स को, नेचुरल और synthetic fibres को मिक्स करके फिर बना लेते हैं। चलिए नेक्स्ट हो गया। अब जो sweaters and shawls and blankets जो आप विंटर्स में यूज़ करते हैं, अगर आप नेचुरल फाइबर जैसे वूल है उसका लेते हैं तो it will be very costly. But अगर आप सेम वही चीज़ें acrylic का लेंगे तो वो आपको चीपर मिलेगा एंड एकदम वैसा ही रहता है, इनफैक्ट उससे बेटर होता है, ओके। तो जो wool which is obtained from natural source is quite expensive, whereas clothes made from acrylic are relatively cheap. और ये बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होते हैं। synthetic fibres का ये एडवांटेज होता है कि बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होते हैं, उतने सारे कलर्स में आपके नेचुरल फाइबर्स अवेलेबल नहीं होते हैं। ऑलराइट, जो synthetic fibres हैं ये ड्यूरेबल होते हैं, अफोर्डेबल होते हैं एंड इसी वजह से वो नेचुरल फाइबर्स से भी ज़्यादा पॉपुलर होते हैं, ठीक है। वो इजी मेंटेनेंस होते हैं मेनली।
ओके, तो नेक्स्ट अब देखते हैं, हमने बर्निंग वाला एक एक्सपेरिमेंट किया था पिछली क्लासेस में। तो उसमें आप अगर ना एक नेचुरल फाइबर को बर्न करेंगे एंड एक synthetic फाइबर को बर्न करेंगे तो आप देखेंगे जो synthetic फाइबर है वो मेल्ट होने लगता है। यही एक ना माइनस पॉइंट है synthetic फाइबर का। क्या है कि अगर कहीं आग लग जाती है तो वहाँ पे जो synthetic फाइबर जिस इंसान ने पहना हुआ है वो क्या होगा, उसको अगर आग लगेगी उसके कपड़े में तो वो मेल्ट होके उसकी बॉडी से चिपकने लगेगा, तो वो बहुत ज़्यादा डिज़ास्ट्रस हो जाता है for that person who is wearing that dress. Alright, तो बस यही एक प्रॉब्लम है इसमें। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, if clothes catches fire it can be disastrous, the fabric melts and sticks to the body of the person wearing it. So we should not wear synthetic clothes while working in the kitchen और इन लैबोरेटरी. या फिर कहीं भी जहाँ पे आग का काम है, फ्लेम का काम है, वहाँ पे आप synthetic fibres को जहाँ जितना हो सके उतना कम पहने, ठीक है, बिकॉज़ अगर आग लग जाती है तो बहुत डिज़ास्ट्रस हो जाता है, ठीक है। और नाउ जितने भी synthetic fibres होते हैं they are prepared by you know number of processes, बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग होती है, केमिकल्स वगैरह यूज़ करते हैं। तो कुछ जो केमिकल्स हैं वो पेट्रोलियम ओरिजिन के होते हैं, उनको बोलते हैं पेट्रोकेमिकल्स, वो भी यूज़ किए जाते हैं हमारे synthetic fibres को बनाने में। अब कुछ synthetic fibres के कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स देख लेते हैं जिसकी वजह से वो ज़्यादा पॉपुलर है। ऑल्दो हमने काफ़ी सारे पढ़ लिए पहले ही, लेकिन और भी हैं, ठीक है, उसके बारे में पढ़ते हैं। अब देखिए synthetic fibres में कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जिसकी वजह से वो पॉपुलर होते हैं। They dry up quickly, they are durable, less expensive, ठीक है, दे आर रेडिली अवेलेबल, मतलब आसानी से मिल जाते हैं एंड ईजी टू मेंटेन। अब देखिए क्या होता है, अगर आप कॉटन की शर्ट लेते हैं और एक पॉलिस्टर की शर्ट लेते हैं, जो आपका कॉटन का शर्ट है एक बार आपने पहना, उसे वॉश किया, then you have to iron it and then only you can wear it, otherwise उसमें रिंकल्स होते हैं। वेयर एज आप पॉलिस्टर का जो शर्ट है वो आसानी से पहन सकते हैं after washing, you don't have to iron it, if you want to you can, but otherwise ज़रूरत नहीं है। ओके, वो वैसा ही लगता है, उसमें रिंकल्स नहीं होते, तो ईजी मेंटेनेंस हो गई ना, आपको आयरनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। अब देखिए आपको एक एक्टिविटी करनी है, इससे आपको पता चलेगा synthetic और नेचुरल फाइबर्स में क्या डिफरेंस होता है। आपको दो पीसेस लेने हैं कपड़े के, एक synthetic और एक नेचुरल। दोनों को पाँच मिनट के लिए सेम अमाउंट ऑफ वाटर में डिप करके रखना है, सोक करना है। पाँच मिनट बाद आप उसको हैंग कर दीजिए ड्राई होने के लिए, और फिर आप देखेंगे, आपको ये कंपेयर करना है कि कौन सा फाइबर कितना पानी उसने एब्जॉर्ब किया।
ऑलराइट, तो आप देखेंगे उसमें कि जो नेचुरल फाइबर है ना, वो नेचुरल फैब्रिक जो था उसने ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब किया होगा दैन synthetic फाइबर। और ड्राइंग में ऑब्वियसली जब उसने पानी कम एब्जॉर्ब किया है तो ड्राई अप भी जल्दी होगा, तो जो synthetic फाइबर है वो जल्दी से ड्राई हो जाएगा दैन नेचुरल फाइबर। तो ये भी एक हमारा प्लस पॉइंट होता है synthetic fibres का। जैसे रेनी सीज़न है तो उसमें आप अम्ब्रेला कैसा लेंगे, ऑब्वियसली जो synthetic फाइबर का बना हो, अदरवाइज़ वो हमेशा भीगा ही रहेगा, है ना, एब्जॉर्ब ही करता रहेगा पानी को। तो वो एब्जॉर्ब नहीं, हमारे जो अम्ब्रेलाज होते हैं उसमें पानी एब्जॉर्ब नहीं होता, वो स्लाइड होके गिर जाता है, ठीक है। तो इस तरह के जो फाइबर्स होते हैं इसीलिए ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं, बिकॉज़ वो हमारे जो डेली लाइफ का जो प्रॉब्लम्स है उसको थोड़ा कम कर देते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं plastics के बारे में। plastics के बारे में पढ़ते हैं। तो plastics जो होते हैं आप, तो plastics, plastics के आर्टिकल्स ना आपके एवरीडे लाइफ में बहुत यूज़ होते हैं। आप चाहे अपनी स्टेशनरी का सामान देख लीजिए, आपके स्कूल बैग को देख लीजिए, ठीक है, उसमें आपका लंच बॉक्स, स्टेशनरी का सामान, जो आपके ये जो बुक्स एंड नोटबुक्स के कवर्स होते हैं वो भी प्लास्टिक के होते हैं। देन आपकी मम्मा के किचन में आप देख लीजिए, अपने घर में फर्नीचर्स में देख लीजिए, हर जगह प्लास्टिक यूज़ हुआ रहता है। तो plastics जो होते हैं वो बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के होते हैं। तो उसमें डिफरेंस क्या होता है अरेंजमेंट का। कुछ जो होते हैं वो लीनियरली अरेंज्ड होते हैं, इस तरह से एक लाइन में ही जो आपके यूनिट्स हैं, स्मॉल स्मॉल यूनिट्स, वो इस तरह से एक एक सीधी सीधी लाइन में ही अरेंज है, ठीक है। कुछ होते हैं वो क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट होती है कि उनकी चेन्स होती हैं, दो तीन चेन्स होंगी, वो आपस में जुड़ी होती हैं। तो ये अलग-अलग अरेंजमेंट्स होती हैं प्लास्टिक के। अब देखिए प्लास्टिक जो पॉलीमर है वो अलग-अलग शेप, अलग-अलग साइजेस में ईजिली मोल्ड हो जाता है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। Plastics are easily mouldable, that can, that is वो किसी भी शेप में आसानी से आप उसको बना सकते हैं। plastics को रिसाइकल भी किया जा सकता है, रीयूज़ भी किया जा सकता है, कलर भी किया जा सकता है। देन उसको आसानी से मेल्ट करके रोल करके इंटू शीट्स या वायर्स में भी उसको बना सकते हैं। तो इसीलिए इसकी बहुत ज़्यादा यूजेस मिल जाती हैं plastics की। अब देखिए जो प्लास्टिक है उसका एक एग्जाम्पल है पॉलीथीन, ठीक है। तो पॉलीथीन जो है वो पॉली प्लस ईथीन से बना है। तो ईथीन के स्मॉल स्मॉल यूनिट्स मिल के एक बड़ा सा पॉलीमर बनाते हैं जिसको पॉलीथीन बोलते हैं। एग्जाम्पल आपका पॉलीथीन बैग है। ऑलराइट, अब देखिए जो plastics होते हैं वो आप बहुत ही आसानी से उसको बेंड कर सकते हैं, ब्रेक कर सकते हैं थोड़ा सा फोर्स लगा के। थोड़ा सा अगर आप उसको गर्म करेंगे तो उसका जो शेप है वो डिफॉर्म हो जाता है। जो इस तरह के plastics होते हैं जो आसानी से बेंड हो जाएं, ब्रेक हो जाएं या थोड़ा सा हीट में मिले तो वो उनका शेप डिफॉर्म हो जाए, इस तरह के plastics को बोलते हैं बेटा थर्मोप्लास्टिक्स।
ठीक है, थर्मोप्लास्टिक्स। इसके क्या एग्जाम्पल्स हैं? इसके एग्जाम्पल्स हैं पॉलीथीन एंड पीवीसी। ऑलराइट, तो ये होते हैं थर्मोप्लास्टिक्स। ये टॉयज़ वगैरह के मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ होते हैं। अब देखिए एक तरह का प्लास्टिक, अब दूसरी तरह का जो प्लास्टिक है वो आसानी से ब्रेक नहीं होता, उस पर हीट या जो है इलेक्ट्रिसिटी का कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस तरह का जो प्लास्टिक होता है उसको बोलते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। जो एक बार जिस तरह से मोल्ड हो गया वो वैसा का वैसा ही रहता है, वो सॉफ्टन नहीं होता है ऑन हीटिंग। ठीक है, तो वो होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो ये दो तरह के होते हैं, एक होता है बैकेलाइट और एक होता है मेलामाइन। तो जो बैकेलाइट है वो poor conductor of heat and electricity है। तो ये ये कहाँ यूज़ होगा? ये यूज़ होता है इलेक्ट्रिकल स्विचेस बनाने में, जो आपके वायर्स हैं उनकी कवरिंग बनाने में। बहुत सारे आपके किचन में यूटेंसिल्स हैं, उनका हैंडल जो है वो बैकेलाइट का ही बना होता है। क्यों? क्योंकि वो हीट को आगे ट्रांसफ़र नहीं कर रहा, हीट का कंडक्टर नहीं है। ऑलराइट, अब देखिए नेक्स्ट है मेलामाइन। तो मेलामाइन जो होता है बहुत ही वर्सेटाइल मटेरियल है, ये फायर रेजिस्टेंट है, you know it can tolerate heat better than all other plastics. तो ये जो किचन वेयर्स हैं या फिर कुछ ऐसे कपड़े जो आपको you know fire से आपको बचाना है, जो जिसमें आपको फायर नहीं लगे, जैसे कि फायरमैन के जो कपड़े होते हैं, फायर फाइटर्स के जो कपड़े होते हैं, उस पर मेलामाइन की कोटिंग होती है ताकि उसमें आग ना लगे। ठीक है, तो वो सब किससे बनता है? मेलामाइन से बनता है। अब देखिए, आप ये सब आपको आर्टिकल्स आसानी से मिल जाएंगे। जैसे ये वाले हैं वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है और ये थर्मो plastics हैं। ठीक है, थर्मोसेटिंग्स में देख रहे हैं आप, ये इलेक्ट्रिकल स्विचेस वगैरह हैं, ये देखिए प्लेट है, ये सब टाइल्स हैं। ठीक है, जो किचन में टाइल्स हैं वो मेलामाइन से बनी होती हैं। देन ये बैकलाइट का होता है, ये बैकलाइट का है। तो इस तरह के ये थर्मोसेटिंग plastics हो गए। ये थर्मोप्लास्टिक्स हैं जो आसानी से मोल्ड हो जाए, आसानी से ब्रेक हो जाए, उन पर ज़रा सा हीट लगे तो उनका शेप डिफॉर्म हो जाए, वो थर्मोप्लास्टिक्स होते हैं। अब देखते हैं plastics as a material of choice. तो plastics बहुत ही, क्योंकि मैंने अभी आपको उसके कैरेक्टरिस्टिक्स बता लिए, मोल्डेबल है, अलग अलग कलर में मिलता है, तो इसकी वजह से ना बहुत ज़्यादा इसका यूजेज़ है। ठीक है, आप कहीं भी चले जाओ, आप शॉपिंग करने जाओ, वहाँ आपको बहुत ज़्यादा प्लास्टिक के मटेरियल्स मिल जाएंगे, प्लास्टिक के आर्टिकल्स मिल जाएंगे, चाहे वो डेकोरेशन के हों, चाहे वो you know खाने को पैक करने का है। आपके जो ये टॉफ़ी, चॉकलेट, इनके जो रैपर्स होते हैं वो किसके हैं? Plastics के तो हैं, है ना। क्यों? क्योंकि ये लाइट वेट होता है, इसका प्राइस कम है, इसकी गुड स्ट्रेंथ है और इजी हैंडलिंग है। इन सब कारणों की वजह से प्लास्टिक को ज़्यादा यूज़ किया जाता है।
Plastics हल्का होता है, इसी वजह से इसको कार्स में, एयरक्राफ्ट्स में, स्पेसक्राफ्ट्स में भी यूज़ किया जाता है। इसकी जो आप लिस्ट अगर बनाने बैठेंगे कि प्लास्टिक का यूजेस का, तो वो एंडलेस है, ठीक है, वो हर जगह यूज़ होता है। चलिए अब कुछ हम कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं जिसकी वजह से plastics को ज़्यादा यूज़ किया जाता है। सबसे पहला है प्लास्टिक इज़ नॉन रिएक्टिव। अब देखिए, अगर आपके पास कोई मेटल का चीज़ है, ठीक है, मेटल का कोई आर्टिकल है, तो उसमें एयर, वाटर, हीट, इन सब का कुछ ना कुछ इफ़ेक्ट पड़ेगा। लेकिन प्लास्टिक जो होता है वो नॉन रिएक्टिव होता है। अगर आपके पास आयरन का कोई बर्तन है और एक प्लास्टिक का कंटेनर है, ठीक है, तो आयरन का जो कंटेनर है उसमें अगर थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे रस्टिंग हो जाएगी, कोरोजन हो जाएगा। जैसे हमने पहले पिछले सेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है कोरोजन के बारे में, तो वो हो जाएगा। लेकिन प्लास्टिक जो होता है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो plastic is non reactive, hence it is used mostly. इसीलिए plastics को यूज़ करते हैं बहुत सारी चीज़ें स्टोर करने के लिए। इनफैक्ट बहुत सारे केमिकल्स को भी स्टोर करने के लिए हम प्लास्टिक बॉटल्स यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है plastic is light, strong and durable. जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप मेटल का बकेट लेंगे तो बहुत भारी होता है, है ना, और जो अब प्लास्टिक के बकेट्स हैं वो बहुत हल्के होते हैं। तो आसानी से यूज़ करने के लिए, ईज़िली मैनेज करने के लिए, ईज़ी हैंडलिंग के लिए प्लास्टिक ज़्यादा अच्छा है। स्ट्रॉन्ग भी है और ड्यूरेबल भी है, बहुत टाइम तक चल रहा है बिकॉज वो नॉन रिएक्टिव है, ठीक है। तो इन्हीं सब वजह से plastics को ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब देखिए, plastics are poor conductors. Plastics poor conductors भी होते हैं ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। इसी वजह से जो इलेक्ट्रिकल वायर्स हैं उनकी कवरिंग बनाने के लिए प्लास्टिक को यूज़ हो यूज़ किया जाता है। स्क्रू ड्राइवर्स के जो हैंडल्स हैं उनको बनाने के लिए plastics को यूज़ करते हैं। फ्राइंग पैन या जो आपके किचन वेयर्स हैं, कुकिंग वेयर्स हैं, उनके हैंडल्स जो होते हैं वो plastics के होते हैं। जैसा कि हमने अभी थर्मोप्लास्टिक थर्मोसेटिंग्स में पढ़ा है ना, बेकलाइट एंड मेलामाइन का यूज़, तो आप समझ ही सकते हैं कि वो पुअर कंडक्टर है, इसी वजह से उसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अब देखिए, बहुत सारे जैसे आप अगर आप सोचेंगे कि भाई हेल्थ हेल्थ केयर इंडस्ट्री में नहीं होता है तो गलत है। हेल्थ केयर इंडस्ट्री में भी प्लास्टिक बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। आप देखिए, इंजेक्शंस जो होते हैं, वो सिरिंजेस जो हैं वो किसके बने, प्लास्टिक के बने। आपके जो दवाइयाँ हैं वो किसकी बॉटल में आती है, प्लास्टिक बॉटल्स में आती है, राइट। जो टैबलेट्स हैं उनकी कवरिंग किसकी है, प्लास्टिक की है। जो भी पैकेजिंग मटेरियल है वो सब प्लास्टिक का होता है। बहुत सारे प्लास्टिक के कुकवेयर्स जो हम माइक्रोवेव में यूज़ करते हैं, ठीक है, खाना गर्म हो जाता है बट उस प्लास्टिक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आप देख रहे हैं प्लास्टिक के कुकवेयर्स भी हैं। देन जो टेफ्लॉन होता है, टेफ्लॉन एक प्लास्टिक ही है जिसकी लेयर यू नो रहती है नॉन स्टिक बर्तनों में। तो नॉन स्टिक के जो बर्तन होते हैं उसमें टेफ्लॉन की लेयर होती है जिसकी वजह से उसमें ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, खाना स्टिक नहीं होता, आसानी से बन जाता है।
ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अभी यूज़ हो रहा है नॉन स्टिक वाले बर्तन। देन मैंने आपको बताया फायर प्रूफ plastics जो होते हैं मेलामाइन, तो मैंने अभी बताया था आपको कि फायरमैन के जो कपड़े होते हैं उन पे मेलामाइन की कोटिंग होती है जिसकी वजह से वो फायर कैच नहीं होता है। तो इस वजह से प्लास्टिक के बहुत ज़्यादा यूजेस हैं। अब देखिए, एक जो माइनस पॉइंट है प्लास्टिक का वो ये है कि वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है, ठीक है। क्या कैसे नहीं है? देखिए, कुछ मटेरियल्स होते हैं ना, जैसा हमने पहले की क्लास में पढ़ा कि वो डिकम्पोज हो जाते हैं, जैसे आपका प्लांट वेस्ट है, एनिमल वेस्ट है, है ना, जो किचन से आपका वेस्ट निकलता है अदर देन plastics, वो बहुत जल्दी डिकम्पोज हो जाता है, उससे हम मैन्योर बना लेते हैं, राइट। बट वो जो डिकम्पोज हो जाते हैं आसानी से, उनको बोलते हैं बेटा बायोडिग्रेडेबल, ऑलराइट, वो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं। लेकिन जो कुछ मटेरियल्स जो डिग्रेड नहीं होती है, डिकम्पोज नहीं होती है, सालों साल जैसा है वैसा ही पड़ा रहेगा, वो होते हैं non biodegradable. And unfortunately our plastic comes in this non biodegradable वाले में, ठीक है ना। तो उसकी वजह से वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कुछ वेस्ट दिए हुए हैं और उनको कितना टाइम लगता है डिकम्पोज होने में वो दिया हुआ है। जैसे peels of vegetables and fruits है वो वन टू टू वीक्स में डिकम्पोज हो जाते हैं तो वो बायोडिग्रेडेबल। पेपर है टेन टू थर्टी डेज़ में हो जाता है तो biodegradable. Cotton cloth two to five months तो बायोडिग्रेडेबल। वुड है टेन टू फिफ्टीन ईयर्स तो बायोडिग्रेडेबल। अब देखिए tin aluminium and metal cat metal cans जो हैं वो hundred to five hundred years लगते हैं, तो इसीलिए इनको बोलते हैं non biodegradable. Plastic bags, here it comes, several years, we even don't know how much time it will take to you know decompose, hence it is non-biodegradable. That is why this is the minus point of plastic. Plastics अगर किसी तरह बायोडिग्रेडेबल में आ जाए ना तो बेस्ट हो जाए, एनवायरमेंटल फ्रेंडली हो जाएगा वो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है इसीलिए इसको एनवायरमेंटल फ्रेंडली नहीं माना जाता है। इसी वजह से एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता है। अगर हम उसको, एक तो वो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, ठीक है, तो अगर हम सोचें कि चलो ठीक है अगर वो बायोडिग्रेड नहीं हो रहा है तो क्यों ना हम उसको जला देते हैं। तो मैंने आपको बताया था बर्निंग में एक तो हम ऑक्सीजन यूज़ कर रहे हैं, दूसरा जब प्लास्टिक को जलाया जाता है तो सबसे ज़्यादा पॉइजनस फ्यूम्स निकलती हैं और ये जो प्लास्टिक है ना वो पूरी तरह जलता भी नहीं है। सोचिए कितना प्रॉब्लम है, plastics को हम डिस्पोज ही नहीं कर पाते हैं सही से। ऑलराइट, तो ये सब वजह से, इन्हीं सब दिक्कतों की वजह से प्लास्टिक को कम से कम यूज़ करना चाहिए। हमने देखा है काफ़ी सारे जो गार्बेज डंप्स होते हैं वहाँ पे जो एनिमल उसमें से खाना लेके खाते हैं वो लोग कई बार क्या करते हैं प्लास्टिक के जो पॉलीथीन बैग्स वगैरह वो भी खा जाते हैं साथ में, जो उनके लिए डेंजरस हो जाता है और यू नो उनकी रेस्पिरेटरी सिस्टम को चोक कर देता है, या फिर उनकी जो स्टमक की लाइनिंग में वो रह जाता है, उसकी वजह से उनको बहुत परेशानियाँ होती हैं, इवन उनकी डेथ हो जाती है। तो ये सब जो है इसी वजह से होता है, बिकॉज़ प्लास्टिक जो है ना वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है, ठीक है। दूसरा, जो पॉली बैग्स हम ऐसे इधर उधर नो फेंक देते हैं, थ्रो कर देते हैं, जो हमारे प्लास्टिक के ये जो हमारा चिप्स वगैरह का रैपर होता है, टॉफ़ी के रैपर्स होते हैं, हम ऐसे ही फेंक देते हैं, फेंक देते हैं तो वो ड्रेन्स में चला जाता है और ड्रेन्स में क्या करेगा, वो क्लॉग हो जाएगा। क्लॉग हो जाएगा तो फिर क्या होगा, रेनी सीज़न में पानी, जो नाली का पानी है, ड्रेन का पानी है, वो ऊपर सड़कों पे आएगा और फिर बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाती है। ये सारी गलतियाँ हम करते हैं, ठीक है, और हम सोचते हैं कि जो ये सरकार है वो कुछ नहीं कर रही है। तो अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप please use dustbins, right, dustbins use करो। जो भी रैपर्स वगैरह हैं इधर उधर मत फेंको, सड़कों पे फेंकोगे तो वो उड़ के ड्रेन्स में ही जाएंगे और ड्रेन्स को क्लॉग करेंगे, तो परेशानी हमें ही होती है। सो, इसीलिए क्योंकि प्लास्टिक अनफ्रेंडली है एनवायरनमेंट से, तो इसीलिए उसका जितना कम से कम यूज़ कर सको उतना कम यूज़ करो। जब भी आप शॉपिंग के लिए जाओ, take a bag with you, you know, cotton या जूट का बैग लेके जाओ, उसमें सामान लो, ठीक है। रिफ्यूज़ करो कि हमें नहीं चाहिए plastic bag, we have a bag, you can put your, you can put our things in this, alright. क्योंकि ना ये बायोडिग्रेडेबल नहीं है और इसको डिस्पोज करना बहुत दिक्कत हो रहा है। और सेकेंडली, आप अपने किचन में दो डस्टबिन्स रखो, एक में बायोडिग्रेडेबल रखो, एक में नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट रखो, तो वो आसानी से डिस्पोज करना भी हो जाएगा, यू नो, उसको जो हमारे ये कचरा सफाई कर्मचारी आते हैं तो वो आसानी से उसको डिस्पोज कर लेंगे। तो अब देखिए, जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको हम रिसाइकल कर सकते हैं, क्योंकि रिसाइकल करना आसान है प्लास्टिक को, तो हम जो थर्मो plastics हैं उनको रिसाइकल कर सकते हैं और उसमें अलग-अलग कलर्स डाल के हम उसका कुछ और आर्टिकल बना सकते हैं। तो जो हम जो हम लोग हैं, जैसे सिटीजन्स हैं, पढ़े लिखे रिस्पॉन्सिबल, तो उनको फाइव आर प्रिंसिपल पता होना चाहिए। क्या है? रिड्यूस करो, रीयूज़ करो, रिसाइकल करो, रिकवर करो एंड रिफ्यूज़ करो। इस तरह से आप कुछ you know friend environmental friendly habits को डेवलप करो तो वो आपके एनवायरनमेंट के लिए अच्छा होगा। अब फाइबर का फाइबर वाइज क्या है कि do not throw plastic bags on in the water bodies और ऑन द रोड्स, ठीक है। वाटर बॉडीज़ और रोड्स पे आपके जो प्लास्टिक के जो भी बैग्स हैं, पॉलीथीन बैग्स हैं, वो सब मत फेंको, अदरवाइज़ वो चोक कर देते हैं ड्रेन्स वगैरह को। जो आप जब भी शॉपिंग के लिए जाओ, कॉटन का या जूट का बैग कैरी करो।
ट्राई करो कि प्लास्टिक का जो मटेरियल है वो कम से कम आप यूज़ करो। जैसे बी यू नो आप लोग एक स्टूडेंट हैं, you take lunch boxes with you in the school. Although plastic के जो लंच बॉक्सेस बहुत अट्रैक्टिव होते हैं, बहुत फैसिनेटिंग होते हैं, you want plastic lunch boxes, but try to take you know steel के लंच बॉक्सेस, तो वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। इस तरह से आप कम से कम थोड़ा प्लास्टिक का यूज़ कम कर सकते हो। ऑलराइट, तो इस तरह से हो गया ये हमारा चैप्टर फिनिश। ये हमने कीवर्ड्स भी पढ़ लिए हैं सारे। आप ये what you have learned so far में आप इसको एक बार रीड कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सो, इस तरह से हो गया ये चैप्टर। अगर so if you like the video please like कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। कुछ डाउट है तो please write in the comment section below and subscribe to my channel. Thank you.